जय शिव शंभू, भगवान शिव की कृपा आप पर हमेशा बनी रहे। दोस्तों, Astro Karma पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको मिथुन राशि के लिए शुभ रंग, शुभ रत्न, शुभ दिन और उनके शुभ अंक कौन से हैं, इसके अलावा और शुभ चीज़ें क्या हैं जिसे वो अपनी लाइफ में यूज करके अपने भाग्य को बढ़ा सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको ये कंप्लीट जानकारी मिलेगी। आप चाहें तो इसे एंड तक भी देख सकते हैं, आपके लिए यूजफुल रहेगा। आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं मिथुन राशि वालों के लिए क्या-क्या चीज़ें और क्या-क्या बातें जो हैं वो शुभ हैं। दोस्तों, जो मिथुन यानी कि जेमिनाई है, उनका स्वामी बुध है, मरकरी। और मरकरी जो है उनका आराध्य देव जो भगवान हैं वो श्री गणेश जी हैं। तो आपकी जो है जेमिनाई जो राशि है यानी कि मिथुन राशि है, उनके जो आराध्य देव हैं वो गणेश जी के हैं। तो गणेश जी की पूजा आप जो है जरूर करें मिथुन राशि वाले। और आपका जो भाग्यशाली रंग है वो पीला है। तो जो पीला रंग है ये आपके राशि के स्वामी को कॉम्प्लीमेंट करता है, यानी कि बुध को कॉम्प्लीमेंट करता है। तो अगर आप अपने जीवन में पीला रंग और पीले रंग से, अब तो बहुत सारे शेड आते हैं पीले कलर के, आप उनमें से कोई भी शेड धारण करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छे हैं। अगर आप येलो कलर किसी भी तरीके से आप धारण करते हैं तो आप पाएंगे जिस दिन आप येलो शर्ट पहन के जा रहे हैं या उसमें से कोई भी शेड आप पकड़ लें, अगर आपको डार्क येलो पसंद नहीं है, लाइट येलो ले लें, बट येलो होना चाहिए उसमें। अगर आप वो पहन करके जा रहे हैं तो आप पाएंगे आपकी मीटिंग ज़्यादा सक्सेसफुल हो रही है, आप ज़्यादा अच्छे से बात कर पा रहे हैं, आपका रिजल्ट बहुत अच्छा आ रहा है और आपको जो है सक्सेस मिलने लगी है। आपके जो भाग्यशाली अंक हैं वो हैं तीन और छः। तो ध्यान रखिएगा, ये भाग्यशाली अंक का इस्तेमाल आप ज़रूर करें, अपने जीवन में शामिल करें। गाड़ी का अगर नंबर हो तीन और छः उसमें ज़रूर होना चाहिए। मकान में तीन और छः है तो बहुत अच्छा है। आप अगर घर में नाम भी रखते हैं किसी का तो उसका योग चेक कर लीजिए, मतलब अपने नाम का भी आप योग चेक कर सकते हैं कि आपका योग जो है तीन या छः आना चाहिए, जो न्यूमरोलॉजी के हिसाब से। अगर घर में कोई सेम राशि का है यानी कि मिथुन राशि का है तो उनका भी जो नाम करें आप नामकरण, उसका जो योग आएगा वो तीन या छः आना चाहिए। अनुकूल दिशा वो आपके लिए वेस्ट है यानी पश्चिम है, पश्चिम दिशा आपके लिए अच्छी रहती है। आपकी राशि के हिसाब से धातुएं चांदी, शीशा, सोना, जो सिल्वर, लेड, गोल्ड, ये सब अच्छी रहती हैं। आप चांदी और सोने की धातुओं का धारण कर सकते हैं, आपके लिए भाग्यशाली हैं, आपको फायदा देंगी। और आपकी राशि का जो शुभ रत्न है वो है पन्ना यानी कि एमराल्ड। पन्ना पहनने से आपका बुध जो है वो बलवान हो जाता है, आपका यानी कि राशि का स्वामी बलवान हो जाता है और आपको भाग्यशाली बनाता है।
आपकी राशि के अनुसार अन्य रत्न भी हैं जो कॉम्प्लीमेंट्री हैं, ठीक है। एमरल्ड आपका प्राइम है रत्न जो है, जो आपकी राशि के हिसाब से है। अदरवाइज आपका हीरा और नीलम भी जो है आपको कॉम्प्लीमेंट देते हैं। आपकी राशि के अनुसार जो आपके लिए अनुकूल वार है, दिन है, मंगलवार, बृहस्पतिवार तथा रविवार है। अब इसके साथ आप एक चीज़ जान लीजिए कि आपके भाग्यशाली अंक तीन और छः हैं। तो जब भी आप कोई काम शुरू करें तो कोशिश करें कि मंगलवार, बृहस्पतिवार और रविवार को ही स्टार्ट करें और कोशिश ये करें कि आपका भाग्यशाली अंक और भाग्यशाली वार मैच कर जाए। जैसे सपोज छः अंक आपके लिए भाग्यशाली है और छः तारीख को बृहस्पतिवार पड़ रही है, तो आपके लिए एक बहुत बेहतरीन डे है कोई भी काम करने के लिए, ठीक है। आपका जो नेचर है वो ड्यूअल नेचर है, इसीलिए आपको जो है रत्न यानी कि पन्ना धारण करना चाहिए। आप बहुत जल्दी जो है डिस्टर्ब हो जाते हैं। आपका जो नेचर ऐसा है कि आपको डिसीजन लेने में शुरू में दिक्कतें आती हैं और बाद में आप बिल्कुल फर्म रहते हैं। तो ऐसे केस में आपका जो डिसीजन लेने की क्षमता है वो अगर आप शुभ रत्न यानी कि पन्ना पहनेंगे तो आपकी वो स्ट्रांग होगी और आपके भाग्य को सपोर्ट करेगी। दोस्तों ये सारी वाइटल इन्फॉर्मेशन थी, मैं समराइज वापस से कर देता हूँ। आपके राशि का स्वामी बुध है यानी कि मरकरी, भाग्यशाली रंग पीला है, आराध्य भगवान श्री गणेश जी हैं, भाग्यशाली अंक तीन और छः हैं। आपके लिए अनुकूल दिशा हमेशा पश्चिम रहेगी। राशि धातु जो है वो चांदी, सोना, सीसा, चांदी, सीसा और सोना है। आपका जो राशि शुभ रत्न है वो एमराल्ड है यानी कि पन्ना है। राशि के अनुसार जो वार है मंगल, बृहस्पतिवार तथा रविवार है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन वाइटल इन्फॉर्मेशन थी कौन कौन सी चीज़ों से आप क्या क्या चीज़ समाहित करके अपने भाग्य को बलवान कर सकते हैं, चमका सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you very much, धन्यवाद।